इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं MPV Reduction, या इसको हम लोग बोले तो इसका अगर मैं फुल फॉर्म में नाम बोलूँ तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। नीट वगैरह या जेई में इसके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Meerwein Pondorf verley Reduction, ठीक है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड नेम है, इसके लिए इसको शॉर्ट में MPV Reduction बोलते हैं। अब देखो यहाँ पे इस रिएक्शन में क्या होने वाला है, रिडक्शन का एक छोटा सा प्रोसेस है जो हमको फंक्शनल ग्रुप के फॉर्मेशन में देखने को मिलता है। जैसे ये रिएक्शन का मेन पॉइंट क्या है कि अगर हम लोग किसी कीटोन को रिएक्ट करते हैं इस रिएजेंट के प्रेजेंस में, ठीक है, आगे मैं इसका नाम बताऊंगा कि इसको हम लोग बेसिकली क्या बोलते हैं। इसके प्रेजेंस में जब भी हम लोग रिएक्शन करते हैं तो ये जो हमारे पास रिएक्टेंट है ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, अल्कोहल में, राइट है। दो यहाँ पे कैटलिस्ट यूज़ किए जाते हैं इस रिएक्शन को कंप्लीट करवाने के लिए, तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, अल्कोहल में फाइनली, राइट है। तो ये तो इसका पूरा मैकेन, ये रिएक्शन है। अब इसके मैकेनिज्म में देखो क्या करना है हमको, सिंपल सा। अब अगर इस रिएक्शन के स्टेप वन की मैं बात करूं तो फर्स्ट स्टेप में देखो क्या था, हमारे पास एक कीटोन था जिसका यहाँ पे जो कैटलिस्ट है पहले उसको देख लेते हैं कि इस कैटलिस्ट का नाम क्या है। इस कैटलिस्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, देखो एल्यूमिनियम होता है। सबसे पहले तो ये अगर मैं इसके डिसोसिएशन की बात करूं तो एल्यूमिनियम तो अपने प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, प्लस ये क्या कर देगा, ऐसे तीन मॉलिक्यूल रिलीज़ करेगा। देखो सी एच थ्री, यहाँ पे अपने पास क्या है, ओ माइनस एच और यहाँ पे सी एच थ्री, राइट है। ऐसे तीन मॉलिक्यूल ये क्या करता है, सोल्यूशन में रिलीज़ करता है, जिसकी वजह से रिएक्शन को क्या होती है, रिएक्शन को एक पाथ मिल जाता है और ये रिएक्शन स्टार्ट हो जाती है। अब ये जो चीज़ है ये क्या करेगी, जो हमने रिएजेंट लिया हुआ है, फर्स्ट स्टेप तो ये हो गया हमारे पास। अब सेकेंड स्टेप में देखो क्या होगा, जो हमने रिएजेंट लिया था कीटोन का, कीटोन पे ये रिएक्शन करेगा जो यहाँ से सब्सटेंस निकला है, तो इसको अगर मैं लिख दूँ यहाँ पे ओ माइनस एच और सी एच थ्री, तो अब देखो ये रिएक्शन करेगा कैसे। ये ओ माइनस क्या है, रिएक्टिव है हाईली, तो ये क्या करेगा, सिंपल सा यहाँ से अपने लोन पेयर को शिफ्ट करेगा अंदर की तरफ बॉन्ड पेयर को, और यहाँ से हाइड्रोजन किस फॉर्म में निकल जाता है, एच माइनस के फॉर्म में, मतलब यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन लेके क्या हो जाता है, बाहर हो जाता है, और ये हाइड्रोजन जब बाहर निकलेगा तो इस कार्बन पे आके क्या कर देता है, अटैक कर देता है। अब देखो होगा क्या, यहाँ पे क्या बच गया हमारे पास, C H three C double bond O और यहाँ पे सी एच थ्री प्लस। जब ये हाइड्रोजन यहाँ पे एक्शन करेगा तो हमको क्या देखने को मिलेगा इस पे, देखो ये वापस से इसके जो बॉन्ड पेयर हैं ये ऊपर की तरफ शिफ्ट कर जाएंगे, माइनस के फॉर्म में, और नीचे क्या अटैच हो जाएगा, हाइड्रोजन। ये तो हो गई हमारी सेकंड स्टेप। अब थर्ड स्टेप में देखो ये हमारे पास रिएजेंट एक्टिव बचा हुआ है, ठीक है। पहले स्टेप में तो हमारे पास क्या बन गया, कीटोन बन गया। अब कीटोन बनने के बाद इस रिएक्शन को प्रोसीड करवाने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा देखो। थर्ड, अगर इसके थर्ड स्टेप की अगर हम लोग बात करते हैं तो देखो इसके थर्ड स्टेप में क्या होगा, जैसे हमने ये लिया हुआ है, हमारे पास फाइनली ये बच गया था, राइट है। अब इसका रिएक्शन जो हमने सेकंड वाला कैटलिस्ट लिया हुआ है यहाँ पे अल्कोहल वाला, ये इससे रिएक्शन करेगा और रिएक्शन के बाद हमको क्या मिलने वाला है, ये H प्लस इसकी तरफ जाएगा और यहाँ पे क्या फॉर्म हो जाएगा, सेकेंडरी अल्कोहल बन जाएगा हमारे पास, ठीक है। और वापस से ये जो चीज़ हमने कैटलिस्ट में से ली थी ये वापस कैटलिस्ट में क्या हो जाएगी, ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो ये वापस दूसरे मॉलिक्यूल पे जाके रिएक्शन करेगा, इसके पास O माइनस भी बच जाएगा यहाँ पे आके, यहाँ पे सी एच टू नहीं है, सी एच है। तो यहाँ पे ये जो O माइनस बचा हुआ है ये वापस एज अ कैटलिस्ट काम करेगा और सोल्यूशन में वापस जाके दूसरे मॉलिक्यूल्स को क्या करेगा, एक्टिवेट करेगा, जिससे ये रिएक्शन कंटिन्यूसली प्रोसीड होती रहेगी। तो इस MPV Reaction में देखो पहला प्रोडक्ट तो हमारे पास बनता है कीटोन और दूसरा प्रोडक्ट बनता है अल्कोहल।